monsoon ख़त्म होते ही अब धीरे धीरे winter स्टार्ट हो रही है। तो अब हमें अपने adenium plant की कैसे केयर करनी है, उसको कौन सा fertilizer देना है, आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? love for gardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपको adenium plant की केयर हम winter में कैसे करें, किस चीज़ का ध्यान रखें ताकि winter में हमारे प्लांट्स को कुछ ना हो और फिर से वो समर में जैसे ही गर्मी स्टार्ट हो फ्लावरिंग करना स्टार्ट कर दें। तो क्या करना है हमें, सबसे पहली बात तो यह है कि अभी तक हम अपने प्लांट को धूप में रख रहे थे, ऐसी जगह पे जहाँ पे हमारे प्लांट को अच्छे से सनलाइट मिले। तो अब हमें winter में भी यही काम करना है। हालांकि winter में इतनी तेज़ धूप नहीं निकलती है जितना गर्मियों में होता है, लेकिन फिर भी जितनी भी देर की धूप आपके यहाँ हो रही है आप अपने प्लांट को उतनी धूप में रखिए। ऐसी जगह रखिए जहाँ उसको दिन भर सर्दी में जब तक धूप निकले तब तक उसको धूप मिलती रहे। दूसरी बात क्या करनी है कि प्लांट को ऐसी जगह पे रख देना है जहाँ पे ऐसा मतलब जैसे धूप तो उसको डायरेक्ट मिलती रहे, लेकिन उसके ऊपर जैसे सर्दियों में बहुत कोहरा हो जाता है तो वो फॉग गिरता है प्लांट के ऊपर, तो उससे क्या होता है ना कि प्लांट के जो लीव्स होती हैं या उसका जो स्टेम होता है उस पर फंगस लगने के चांसेस हो जाते हैं। तो आपको प्लांट को ऐसी जगह रखना है जहां प्लांट को धूप तो दिन भर की मिले, लेकिन उसके ऊपर कुछ हो, जैसे किसी शेड के नीचे उसको रख दीजिए। उससे क्या होगा कि उसको धूप तो प्रॉपर मिलेगी पर जो कोहरा गिरता है वो प्लांट से दूर रहेगा। तीसरी बात का क्या ध्यान रखना है कि हमें अपने प्लांट को ओवर वाटर से बचाना है। जैसे गर्मियों में तो अभी हम दिन भर में एक बार पानी अपने प्लांट को दे रहे थे, या कभी बारिश वगैरह हो गई तो दो दिन तीन दिन हमने पानी नहीं दिया। लेकिन winter में क्या करना है कि winter में जैसे प्लांट हमारा डोरमेंसी टाइम में चला जाएगा, वो रेस्ट पीरियड पे चल रहा होगा, तो ऐसे में हमें उसको बहुत ज़्यादा fertilizer देने की भी ज़रूरत नहीं है और बहुत पानी देने की भी ज़रूरत नहीं है। तो winter में आप हफ्ते में एक बार अपने प्लांट को पानी दे देंगे इतना तो ये उसके लिए काफ़ी होगा। या फिर अगर आपको लगता है कि नहीं आ, मतलब अभी पानी की ज़रूरत है तो हफ्ते में आप दो बार दे सकते हैं, पर इससे ज़्यादा तो आपको adenium plant को वाटर देने की ज़रूरत नहीं है winter में। और क्या होता है कि हम लोग सोचते हैं कि पानी देना एक डे, डेली का नियम है तो हम उसको रोज़ पानी दे रहे हैं, रोज़ पानी दे रहे हैं, पर आपको इस चीज़ से बचना होगा। अब आपको पानी बहुत कंट्रोल में देना होगा। प्लस आपको क्या करना होगा, अगर आपके यहाँ जैसे कभी-कभी होता है विंटर्स में हफ्ता हफ्ता दस दस दिन तक धूप नहीं निकलती है, तो ऐसे में हमें क्या करना है कि हमें अपने प्लांट की गुड़ाई कर देनी है।
गुड़ाई करने से क्या होता है कि जो अंदर की सॉइल है वो हमारी गीली बनी रहती है। तो गुड़ाई जब हम करते हैं तो उससे क्या होता है, हमारे अंदर की सॉइल में भी हवा जाती है और सॉइल थोड़ी सी ड्राई हो जाती है। तो हमें अपनी सॉइल को वेल ड्रेन रखना है, प्लस उसको अगर हमें लगता है कि हाँ दस पंद्रह दिन हो गए हमारे यहाँ धूप नहीं निकली है तो उसकी गुड़ाई कर देनी है। बाकी महीने में एक बार आप प्लांट की गुड़ाई कर सकते हैं, डोरमेंसी पीरियड में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अभी मैं आपको fertilizer भी बताने वाली हूँ कि डोरमेंसी टाइम में आपको अपने प्लांट को कौन सा fertilizer देना है और किस तरीके से देना है। मैंने अभी कुछ दिन पहले मतलब monsoon में अपने प्लांट की रिपॉटिंग कर दी थी और रिपॉटिंग करने के बाद मेरे प्लांट में बहुत ही अच्छी छोटी छोटी सी ग्रोथ भी स्टार्ट हो गई है, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। क्या होता है कि जब समय हो उसी समय अगर हम अपने प्लांट की रिपॉटिंग कर दें या फिर अपने प्लांट की प्रूनिंग कर दें तो उससे हमारा प्लांट बहुत हेल्दी हो जाता है। और इसमें सबसे बड़ा रोल होता है हमारे सॉइल का। आप देखिए मेरे प्लांट की सॉइल वेल ड्रेन सॉइल है और भुरभुरी सी है एकदम, तो इससे क्या होता है ना कि हमारा प्लांट अच्छे से ग्रो करता है। एक चीज़ और मैं आपको बताती हूँ, अब विंटर्स में हमारे प्लांट्स की लीव्स इस तरीके से येलो होके गिरना स्टार्ट कर देंगी। मेरी लीव अभी गिर नहीं रही थी पर येलो होना स्टार्ट हो गई है। तो मैं आपको बताऊं कि इसको देख के आपको टेंशन नहीं लेना है कि आपकी प्लांट्स की लीव्स क्यों येलो हो रही हैं और वो गिर क्यों रही हैं। ये एक नेचुरल प्रोसेस है, क्योंकि प्लांट अब धीरे धीरे डॉर्मेंसी में जाएगा तो वो अपनी लीव्स को गिराना भी शुरू कर देगा। अगर आप लोग चाहें तो इस समय अपने प्लांट की सॉफ्ट प्रूनिंग भी कर सकते हैं, क्योंकि प्लांट अब रेस्ट पीरियड में चला जाएगा तो आप सॉफ्ट प्रूनिंग करके और जहां प्रून करेंगे वहां साफ फंगिसाइड का पेस्ट लगा लीजिए, तो फिर आपको नेक्स्ट सीज़न के लिए बहुत ही अच्छी ग्रोथ मिलेगी अपने प्लांट पे। ये देखिए मैंने रिपॉटिंग की थी तो मेरे प्लांट में अब छोटी छोटी सी ग्रोथ भी आनी स्टार्ट हो गई है। इस प्लांट में एक इस साइड पे है, एक पीछे की तरफ है और एक ऊपर भी है। तो मैं अभी आपको सारी ग्रोथ को डिटेल में दिखा देती हूँ। वाटरिंग का आपको बहुत ध्यान देना होगा, क्योंकि क्या होता है कि जब हम ज़्यादा वाटर देते हैं तो हमारा प्लांट का जो कॉडेक्स होता है वो ख़राब होने को हो जाता है। क्या होता है कि वो सिकुड़ने लगता है, बहुत लूज़ हो जाता है, पिलपिला टाइप का। जब आप छुएंगे उसको प्रेस करेंगे ना तो वो बहुत आसानी से दबना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप जान लीजिए कि आपके कॉडेक्स में या तो ओवर वाटर होता है और या तो फिर लेस वाटर हो रहा है। यही दो वजह से कॉडेक्स हमेशा सिकुड़ना स्टार्ट कर देता है। तो पानी का बहुत ध्यान रखना है। आप, मैं मतलब इतना डिटेल में पानी के बारे में बोल रही हूँ तो इसका मतलब आप समझिए कि हमें वाटरिंग का अब winter में बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। इसके बाद हमें क्या करना है, देखिए fertilizer तो अब हमें अपने प्लांट की ग्रोथ के लिए उस तरीके से नहीं देना है, लेकिन हाँ उसकी सेफ्टी के लिए कि हमारा प्लांट सेफ रहे, ठीक ठाक रहे, मरे ना, उसके लिए अब हमें अपने प्लांट को fertilizer देना है। तो वो क्या है, ये देखिए ये साफ फंगिसाइड है, तो ये साफ फंगिसाइड भी हमें अपने प्लांट में देना है और एक लिक्विड फर्टिलाइज़र है जो कि मैं अभी वीडियो में आगे आपको बताऊंगी, वो भी देना है। तो हमें देना कैसे है? साफ फंगिसाइड को दो तरीके से देना है। एक तो हम सॉइल में मिक्स कर सकते हैं इस तरीके से, जैसे कि अभी आप वीडियो में देख रहे हैं। तो सॉइल में मिक्स करने से क्या होगा कि सॉइल के अंदर विंटर्स में फंगस की प्रॉब्लम हो जाती है, तो जब हम सॉइल के अंदर साफ फंगिसाइड मिक्स करके और उसको वाटर दे देंगे तो उससे क्या होगा कि सॉइल के अंदर जितनी भी फंगस की प्रॉब्लम होगी वो ठीक हो जाएगी, और अगर नहीं भी होगी तो वो आ नहीं पाएगी, मतलब फंगस आ नहीं पाएगा हमारे प्लांट की सॉइल के अंदर। दूसरा काम क्या करना है, हमें इसका स्प्रे भी करना है। तो जैसे ये वाला फर्टिलाइज़र आपने महीने में एक बार अपने प्लांट में डाल दिया, उसके बाद आपको क्या करना है, महीने में एक ही बार अपने प्लांट को इसी फंगिसाइड का स्प्रे भी करना है। स्प्रे कब करना है, जब आपको लगे कि अच्छी खासी धूप निकली हुई है। विंटर में आप जो भी काम करिए वो धूप में ही करिए। जैसे अभी तक गर्मियों में मैं आपको बताती थी कि या तो मॉर्निंग में करिए सुबह सुबह छः सात बजे, या तो फिर शाम को करिए चार पाँच बजे। लेकिन अब अब जो मौसम है ठंडियों का, उसमें आप कोई भी फर्टिलाइज़र, कोई भी केयर जो करना चाहते हैं प्लांट की, वो आप धूप में करिए, इससे हमारे प्लांट को ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो ये फर्टिलाइज़र देने के बाद पानी दे देना है और स्प्रे करना है। दूसरा फर्टिलाइज़र जो है वो है सी वीड का लिक्विड फर्टिलाइज़र। तो ये आपको महीने में एक ही बार देना है और नॉर्मली जो इस क्वांटिटी होती है, अगर आप नहीं जानते किस तरीके से देना है तो आई बटन पे मैं लिंक लगा दूंगी, आप उस तरीके से देख लेंगे कैसे कैसे इसे दिया जाता है, तो उसमें सारी इन्फॉर्मेशन है। ये फर्टिलाइज़र ऐसा फर्टिलाइज़र है जो प्लांट को आ, मतलब ज़िंदा रखने में, उसको डॉर्मेंसी में खाने की ज़रूरत तो नहीं पड़ेगी, लेकिन हाँ उसको कुछ तो चाहिए सर्वाइव करने के लिए, तो उतना ये फर्टिलाइज़र हमारे प्लांट को दे देगा। हाँ, अगर आप लोग चाहें तो महीने में या फिर दो महीने में एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट भी दे सकते हैं, वो आपके ऊपर है। और अगर आप नहीं भी देना चाहेंगे तो प्लांट को इस समय ज़रूरत नहीं है उस चीज़ की। जब आप इन सब चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो विंटर में आपके प्लांट की ग्रोथ अच्छी होगी और आपका प्लांट समर के लिए एकदम रेडी हो जाएगा। तो कैसा लगा मेरा आज का ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और प्लांट से रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में है तो आप कमेंट्स के थ्रू मुझसे बात कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।